एक अमीर व्यापारी था जिसकी चार पत्नियाँ थीं। वह चौथी पत्नी से सबसे अधिक प्यार करता था और उसे महंगे गहनों से सजाता था और उसका ध्यान रखता था। उसने उसकी बहुत देखभाल की और उसे कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी। वह तीसरी पत्नी से भी बहुत प्यार करता था। उसे उस पर बहुत गर्व था और वह हमेशा उसे अपने दोस्तों को दिखाना चाहता था। हालाँकि व्यापारी हमेशा इस डर में रहता है कि वह कहीं अन्य पुरुषों के साथ भाग न जाए। वह अपनी दूसरी पत्नी से भी प्यार करता था। उसकी दूसरी पत्नी बहुत ही विचारशाल है और वास्तव में व्यापारी की विश्वास पात्र है। जब भी व्यापारी को कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ता था तो वह हमेशा अपनी दूसरी पत्नी के पास जाता था और वह हमेशा उसकी मदद करती थी। व्यापारी की पहली पत्नी एक बहुत ही वफादार साथी है और उसने घर की देखभाल करने के साथ साथ उसके धन और व्यवसाय को बनाए रखने में बहुत योगदान दिया है। हालाँकि व्यापारी पहली पत्नी से प्यार नहीं करता था और यद्यपि वह उससे गहराई से प्यार करती थी, लेकिन उसने शायद ही उसे कभी समझा। एक दिन व्यापारी बीमार पड़ गया। वह जानता था कि वह जल्द ही मरने वाला था। उन्होंने अपने शानदार जीवन के बारे में सोचा और खुद से कहा, अब मेरे पास चार पत्नियाँ हैं, लेकिन जब मैं मर जाऊँगा तो मैं अकेला रहूँगा। मैं कितना अकेला हो जाऊँगा। इस प्रकार उसने चौथी पत्नी से पूछा, मैं तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करता हूँ, तुम्हें सबसे अच्छे कपड़ों में रखा है और तुम्हारी बहुत देखभाल करता हूँ। अब जब मैं मर रहा हूँ तो क्या तुम मेरे साथ चलोगी? बिल्कुल नहीं, चौथी पत्नी का जवाब दिया और वह बिना कुछ और कहे चली गई। उसका उत्तर व्यापारी के दिल में एक तेज चाकू की धार की तरह काट गया। दुखी व्यापारी ने फिर तीसरी पत्नी से पूछा, मैंने तुम्हें जीवन भर बहुत प्यार किया है। अब जब मैं मर रहा हूँ तो क्या तुम मेरे साथ चलोगी? नहीं, तीसरी पत्नी ने जवाब दिया, यहाँ पर जीवन बहुत अच्छा है। जब आप मरेंगे तो मैं फिर से विवाह कर लूँगी। व्यापारी का दिल डूब गया और ठंडा हो गया। उन्होंने तब दूसरी पत्नी से पूछा, मैं हमेशा अपनी मदद के लिए आपके पास आया और आपने हमेशा मेरी मदद की। अब मुझे फिर से आपकी मदद चाहिए। जब मैं मर जाऊँगा तो क्या तुम मेरे साथ ही मरोगी? मुझे क्षमा करें, मैं इस समय आपकी सहायता नहीं कर सकती, दूसरी पत्नी ने उत्तर दिया। ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपका अंतिम संस्कार कर सकती हूँ। मेरा साथ वहीं तक है। उसका जवाब किसी बिजली की तरह व्यापारी को लग गया।
फिर अचानक आवाज़ आई, मैं तुम्हारे साथ रहूँगी। आप जहाँ भी जाएँगे मैं आपके साथ रहूँगी। व्यापारी ने देखा, वह उसकी पहली पत्नी थी। वह इतनी पतली थी, लगभग जैसे वह कुपोषण से पीड़ित थी। बहुत दुखी हुए व्यापारी ने कहा, मुझे आपके साथ रहते हुए आपकी बहुत अच्छी देखभाल करनी चाहिए थी। चौथी पत्नी हमारा शरीर है। दरअसल हम सभी के जीवन में चार पत्नियाँ होती हैं। चौथी पत्नी हमारा शरीर है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम इसे बनाने में कितना समय और प्रयास करते हैं। जब हम मर जाते हैं तो यह हमें छोड़ देता है। हमारी तीसरी पत्नी हमारी संपत्ति, स्थिति और धन। जब हम मरते हैं तो वे सभी दूसरों के पास जाते हैं। दूसरी पत्नी हमारे परिवार और मित्र हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमारे लिए कितने करीब थे। जब हम जीवित हैं तो वे सिर्फ़ शमशान तक हमारे साथ होते हैं। पहली पत्नी वास्तव में हमारी आत्मा, जिसको अपने अक्सर भौतिक सुख, धन और कामुक आनंद की हमारी खोज में हमने भुला दिया है। जरा सोचो, यह वास्तव में केवल एक चीज़ है जो हम जहाँ भी जाते हैं हमारा अनुसरण करती है। शायद यह एक अच्छा विचार है कि जब हम अपनी मृत्यु की शैया पर विलाप करने तक इंतज़ार करने के बजाय अपनी आत्मा को संवारें और मज़बूत करें। तो दोस्तों, अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.